Refurbished watches का असली सच। ये Renewed watches हमने Amazon से ली थी और ये दोनों हमारे पास पाँच छह दिन तो आराम से हो गए हैं। ये है Amazfit की GTS 2 mini and ये है Fireboltt Supreme. Guys मैं हूँ कैफ फ्रॉम nois tech and बहुत सारे लोग मुझे पूछ रहे थे Amazfit के बारे में कि Renewed वॉच लूँ या नहीं लूँ। इस वीडियो में ऐसे ही आपका कुछ डाउट सॉल्व किया जाए। अगर मैं पहले इन दोनों के बॉक्सेस की बात करूं, आप ये Amazfit के बॉक्स पे देख सकते हो Renewed का स्टिकर लगा है। ऐसे Fireboltt ने कोई Renewed का स्टिकर नहीं लगाया है, बट यहाँ पे कोई अजीब सा ही सील दिया है जिससे पता चलता है कि भाई ये ओरिजिनल सील नहीं है। ऑफकोर्स ये खुल के या किसी कस्टमर ने रिटर्न किए एंड मैंने खरीदा है, बीच में कंपनी ने ऑफकोर्स उसको रिपेयर रिपेयर किया या सही किया है। बाकी अगर मैं डब्बों की हालत की बात करूं, Amazfit के डब्बे की हालत भाई काफी ज्यादा मुझे खराब लगी। Fireboltt का डब्बा almost as good as new. Amazfit में मुझे Renewed वाला कार्ड भी मिला जब मैंने अनबॉक्स किया, Fireboltt में मुझे वो कार्ड नहीं मिला। Fireboltt की पूरी अनबॉक्सिंग है, मैंने एक रील बना के Instagram पे अपलोड किया, मैं उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। एंड Amazfit को जब मैंने अनबॉक्स किया तो अंदर सबसे पहले मुझे ये वॉच मिल गई। ये स्ट्रैप ऑफकोर्स मैंने चेंज किया है। आपको चार्जर मिल जाएगा एंड आपको यूजर मैनुअल मिल जाएगी। यहाँ पे आप देख सकते हो ये कैटलिस्ट माइलस्टोन का नाम लिखा है, यहाँ नंबर वंबर दिया है। इस कंपनी का मुझे कांटेक्ट करना पड़ेगा अगर मुझे यहाँ पे वारंटी क्लेम करनी है। Amazfit में तो मुझे ये कार्ड मिला, Fireboltt की वॉच में मुझे ये कार्ड मिला ही नहीं है। तो भाई हमें सही में पता ही नहीं है किसको यहाँ पे कांटेक्ट करना है। तो याद रखना, जब भी आपको Renewed प्रोडक्ट लो आपको ये Renewed कार्ड मिलना ही चाहिए। एक चीज आपको याद रखनी है कि Renewed products में आपको सिक्स मंथ्स की वारंटी मिलेगी एंड एक साल की वारंटी नहीं मिलती है। मैं आपको एक चीज बहुत क्लियर कर देता हूँ, मेरा इस वीडियो का बनाने का मतलब ये नहीं है कि मैं इसको या इसको रिव्यू कर रहा हूँ, मैं सिर्फ आपको बता रहा हूँ Amazfit आपको Renewed प्रोडक्ट में कैसा प्रोडक्ट देता है जनरली एंड Fireboltt आपको कैसा प्रोडक्ट देगा। मैं यहाँ पे सुप्रीम कितनी अच्छी वॉच है, Amazfit की ये कितनी अच्छी वॉच है, उसकी ये बात यहाँ पे नहीं कर रहा हूँ। Fireboltt की वॉच में मुझे यहाँ बटन के ऊपर बहुत ही छोटा सा स्क्रैच मिला है, इतनी बड़ी कोई बात नहीं है। एंड यहाँ पीछे काफी सारा डस्ट कलेक्शन था। मुझे ऐसा लगा यहाँ पे थोड़ा सा ब्रांड ने ये चीज के ऊपर ध्यान रखना चाहिए एंड इसको एटलीस्ट प्रॉपर्ली क्लीन करके तो भी कस्टमर्स को आना चाहिए। बाकी ये छोटा मोटा स्क्रैच है, ये कोई बड़ी बात नहीं है, because बाकी अगर मैं क्वालिटी की बात करूँ तो मुझे वॉच की क्वालिटी से जीरो इश्यूज है, एकदम ब्रांड न्यू टाइप कंडीशन। उसी की जगह सेम अगर मैं Amazfit की बात करूं, भाई ये तो एकदम ही न्यू वॉच है, बिल्कुल भी प्रॉब्लम मुझे यहाँ पे नहीं लगी, almost brand new condition, actually almost भी नहीं, फुल्ली ब्रांड न्यू कंडीशन। और हाँ, ये वाला स्ट्रैप जो आप देख रहे हो ये एक्चुअल में Amazfit का स्ट्रैप नहीं है, ये मैंने अपना एक आफ्टर मार्केट स्ट्रैप लगाया है। जो एक्चुअल स्ट्रैप बॉक्स के अंदर आया था वो मुझे डिसेंट क्वालिटी का लगा, इतना अच्छा नहीं लगा, थोड़ा सा हार्ड था, इसलिए भाई मैंने थोड़ा सा सॉफ्ट सॉफ्ट वाला लगा लिया। Fireboltt की इस वॉच का क्राउन भी वर्किंग है, आप ऐसे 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 घुमाओगे तो ये वॉच फेसेस भी चेंज करेगा एंड यूआई में आप हल्का फुल्का स्क्रोलिंग भी कर सकते हो, यानी आवाज भी कर रहा है बराबर से।
डिस्प्ले के मामले में दोनों वॉचेस एकदम नए जैसी है, किसी पे भी कोई स्क्रैच नहीं है। फायरबोल्ट का ऑफकोर्स बड़ा डिस्प्ले है 1.79 इंच का, उसी की जगह इसका 1.55 इंच का है, बट ये एमोलेड है। एंड यहाँ पे एमोलेड डिस्प्ले की बात करूँ तो मैं देखो आप क्वालिटी काफी अच्छी है, ऐसा कहीं से मुझे नहीं लग रहा कि ये डिस्प्ले डैमेज वैमेज कहीं से हुआ होगा, क्योंकि ये ऑलमोस्ट नई कंडीशन में है। अमेजफिट का मुझे ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में भी कोई इशू नहीं आया, एकदम बराबर है, ब्राइटनेस वाइटनेस इशू भी नहीं है, काफी सही है, कोई प्रॉब्लम है ही नहीं यहाँ पे भी। सेंसर्स की भी बात करूँ तो रेस टू एक वाला सेंसर भी काफी सही काम कर रहा है, दोनों वॉच में कोई प्रॉब्लम मुझे नहीं दिखी है। बाकी सेंसर्स भी इन वॉचेस के काफी सही काम कर रहे हैं। सबसे पहले हार्ट रेट में भाई टेबल टेस्ट से स्टार्ट कर लेते हैं। यहाँ पे दोनों वॉचेस को हमने टेबल पे रख दिया है, यहाँ आप देख सकते हो दोनों ही आपको रीडिंग्स नहीं दे रही है, बस कैलकुलेट ही कैलकुलेट करे जा रही भाई। दोनों ही वॉच में से कोई भी आपको यहाँ पे फालतू रीडिंग्स नहीं देती है। फायरबोल्ट की सुप्रीम में आपको एक डेडिकेटेड लाल बत्ती नहीं दी गई है, इसके कारण यहाँ पे SpO2 पे मुझे एक रुपए का भरोसा नहीं है। ब्लड प्रेशर मॉनिटरिंग की बात करूँ तो इस वॉच में दी गई है, बट मैं उस पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं करता हूँ। हार्ट रेट की मैं बात करूँ तो ऑक्सीमीटर में हम देख सकते हैं मुझे अप्रॉक्स 80 आ रहा है, यहाँ पे अमेजफिट में मुझे 78 के आसपास आया एंड यहाँ पे फायरबोल्ट की वॉच में मुझे 78 आया, जिसका मतलब ये दोनों वॉचेस के हार्ट रेट सेंसर्स काफी एक्यूरेट है, आपको कोई प्रॉब्लम होना नहीं चाहिए। अमेजफिट में अगर मैं जीपीएस सेंसर की बात करूँ तो वो भी काफी सही काम कर रहा है। रनिंग वनिंग पे गया तो यहाँ पे आप देख सकते हो पोजिशनिंग वोजिशनिंग कर रहा है वो, एंड यहाँ पे जीपीएस सेंसर भी काफी सही काम कर रहा है। Renewed watches में मुझे यहाँ पे कोई प्रॉब्लम दिख ही नहीं रहा है, ऐसे कुछ लग ही नहीं रहा है भाई यहाँ पे कुछ चीज रिन्यू करके दी गई है। दोनों ही वॉचेस में मुझे अराउंड तीन दिन की बैटरी लाइफ देखने मिल गई, twenty four hour heart rate भी चालू था, एसपीओ सेंसर मैंने एक आध बार यूज किया था, रेस टू एक ऑन था। यहाँ पे अमेजफिट में मुझे ऑलवेज ऑन डिस्प्ले भी मैंने ऑन रखा था। ये सारी चीजें पकड़ के मैं बोल सकता हूँ बैटरी लाइफ में यहाँ पे मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं लगी है। हाँ, मैंने जब इसका अनबॉक्स किया फायरबोल्ट की वॉच को और इसको चार्जिंग पर लगा तो पांच मिनट तक इसकी सांसें नहीं आई थी। पांच मिनट के बाद इसने फाइनली सांस ली है। तो इसकी जब तक सांस नहीं आई थी तब तक मेरी सांस रुक गई थी, क्योंकि मेरे पैसे अटके थे इसमें। तो आपको भाई थोड़ा सा पेशेंस की तो जरूरत है, थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा कि हाँ वॉच चालू होगी पांच दस मिनट पंद्रह मिनट, एंड नहीं चालू होती तो ऑफकोर्स Refurbished वॉच है, Renewed है, आपको फिर रिटर्न करना पड़ जाएगा। फाइनली वर्डिक्ट, क्या आपको Renewed watches लेना चाहिए? अमेजफिट ने तो भाई मेरे को एकदम नए जैसी वॉच दी है, बट हमेशा ऐसा नहीं होगा कि आप बाय करोगे Renewed वॉच और आपको एकदम नए जैसी वॉच मिल जाए। आपको एक चीज ये चेक करनी है कि आप कहीं से भी ले रहे हो, Amazon से, फ्लिपकार्ट से, एटलीस्ट आपको सेवन डेज का रिप्लेसमेंट का ऑप्शन मिल जाए, ताकि अगर वॉच में कोई डिफेक्ट हो, आपको इन सात दिनों में कोई डिफेक्ट पता चले तो एटलीस्ट आप रिटर्न कर पाओगे। दूसरा, जब आप किसी भी वॉच को खरीद रहे हो Renewed Refurbished, तो वो कौन सा सेलर उसको बेच रहा है एंड उस सेलर के रिव्यूज चेक कर लेना कि ये कोई भाई फालतू सेलर तो नहीं है। ये सारी चीजों पे थोड़ा सा ध्यान रखना Amazon फ्लिपकार्ट से लेते हो, नहीं तो बहुत से लोगों के साथ Renewed प्रोडक्ट में गेम हो जाता है। ऐसे चार्जिंग का इशू आपके साथ Renewed watches में हो सकता है, शायद नई वॉच में भी हो जाए, तो ऐसे पांच दस मिनट एक बार रुक कर देखना, अगर वॉच चालू हो जाती है तो ठीक है, नहीं तो फिर ऑफकोर्स आपको रिटर्न में डालना पड़ेगा। इसीलिए सेवन डेज का रिटर्न पीरियड बहुत काम की चीज है। मुझे आपको एक और चीजें बोलनी है, Fireboltt Supreme मत लेना। मैंने इस वॉच को रिव्यू पर्पज से नहीं लिया था, मुझे बस देखना था फायरबोल्ट की Refurbished Renewed watches कैसी रहती है, इसीलिए मैंने ये वॉच ली थी। Yes, Amazfit GTS 2 mini जो ऑनलाइन मिल रही है, Renewed मिल रही है, मुझे काफी अच्छी क्वालिटी की आई है एंड आप इसको ट्राई दे सकते हो अनलेस एंड अनटिल आप सेवन डेज रिप्लेसमेंट वाला ऑप्शन यूज कर रहे हो। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही। यही था मेरा छोटा सा रिव्यू इन Renewed watches को लेकर। ये अमेजफिट वाली का मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, Fireboltt Supreme का नहीं दूंगा क्योंकि मैं जनरली नहीं चाहता कोई गलती से भी ये वॉच खरीद ले। आज की वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आई है तो like share subscribe, bye bye.